नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer and CEO Metas Overseas Limited. Friends, आज इस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो है how to invest in share market. Share बाजार में कैसे निवेश करें। और ध्यान रखिएगा, अगर आप एक बिगनर हैं और शेयर बाजार में निवेश करना चाहते हैं तो बहुत सारी टर्म्स को आपको समझना होगा ताकि आप सभी चीज़ों को ठीक से समझ पाएँ और शेयर मार्केट का आकलन ठीक से कर पाएँ। तभी आप एक अच्छे investor के रूप में काम कर सकते हैं। क्योंकि एक बात कही जाती है कि नीम हकीम खतराए जान, मतलब किसी भी चीज़ की आधी अधूरी जानकारी आपके लिए बहुत खतरनाक हो सकती है। बहुत सारे लोग बिगनर लेवल के बाद जब इंटरमीडिएट लेवल पर आते हैं तभी शेयर मार्केट में ट्रेड करना शुरू कर देते हैं, जबकि वो बहुत सारी चीज़ों की जानकारी नहीं रखते, जिसकी वजह से उनको लॉस हो जाता है। तो आज हम बात करेंगे how to invest in share market. अब ये शेयर मार्केट को समझने से पहले हमें ये समझना होगा कि कंपनीज किस तरह से फंड रेज करती हैं। ध्यान रखिए, एक कंपनी जब अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहती है, बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहती है, तो वो कंपनी मार्केट से कैपिटल रेज करती है, मतलब मार्केट से पैसा जुटाती है या एक तरह से लोन लेती है। तो कंपनी जब कैपिटल रेज करती है तो उसके दो अलग तरीके होते हैं। पहला जो मेथड है उसको कहते हैं डेट फाइनेंस, मतलब एक तरह से कर्ज के रूप में पैसा लेना। और कर्ज के रूप में पैसे लेने के लिए कंपनी क्या करती है, अपनी सिक्योरिटी के आधार पर लोन ले सकती है। जो दूसरा तरीका है वो है इक्विटी। इक्विटी मतलब कंपनी की हिस्सेदारी। जब एक कंपनी को कैपिटल रेज करनी होती है तो वो अपनी कंपनी की हिस्सेदारी लोगों को ऑफर करती है, और जो लोगों को कंपनी की हिस्सेदारी ऑफर करती है उसके बदले एक पैसा लेती है और उस पैसे से कंपनी का एक्सपेंशन करती है और कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए काम करती है। अगर आपने कंपनी को डेट दिया है, कर्जा दिया है, तो आपको उस पर मिलने वाला ब्याज इंटरेस्ट के रूप में आपकी इनकम के रूप में होगा। लेकिन अगर आपने कंपनी की हिस्सेदारी ली है तो आपको डिविडेंड मिलेगा, ठीक है। डिविडेंड के अलावा आपकी कंपनी को जो ग्रोथ होगी उससे आपके शेयर की वैल्यू भी बढ़ेगी, ठीक है। ये बात हमें समझना बहुत ज़रूरी है। अब एक कंपनी कैपिटल रेज करने के लिए क्या करती है, सबसे पहले एक कंपनी जब कैपिटल रेज करना चाहती है तो उसको आईपीओ लेकर आना था, उसको बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। मतलब वो कंपनी अपने शेयर बाजार में बेचने के लिए तैयार है और बहुत सारे निवेशक, बहुत सारे investor, बहुत सारे शेयर होल्डर उन shares को खरीदेंगे और कंपनी उससे कैपिटल रेज करेगी और रेज करने के बाद अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करेगी। अगर शेयर की वैल्यू बढ़ेगी तो आपको प्रॉफिट होगा, घटेगी तो आपको लॉस होगा। एक कंपनी जब इनिशियल लेवल पर अपने शेयर लेके आती है तो वो शेयर डायरेक्ट स्टॉक एक्सचेंज में नहीं जाते, सबसे पहले वो ऑफर किए जाते हैं पब्लिक को, investors को, इंस्टीट्यूशंस को, और जितने भी शेयर एक बार में बिक जाते हैं आईपीओ के थ्रू, वो सारे के सारे शेयर जाते हैं ट्रेड होने के लिए एक्सचेंज में। मतलब एक बात समझिए कि जब एक्सचेंज में जो शेयर है ना, एक तरह से वो सेकेंड हैंड चीज़ होती है। क्लियर? मैं यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि आज जितनी भी टर्म्स का मैं इस्तेमाल करूंगा, जितने भी वर्ड्स का इस्तेमाल करूंगा, वो बहुत ज़्यादा टेक्निकल लैंग्वेज नहीं होगी, बिल्कुल सिंपल लेमैन लैंग्वेज होगी, मतलब एक साधारण व्यक्ति भी उस चीज़ को समझ पाए।
फाइन। अब जो एक्सचेंज है जहां पर हमारे शेयर ट्रेड होते हैं वो दो तरह के हैं, nse and bse। nse मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, bse मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जहां पर वो सारे शेयर ट्रेड होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं nse। nse मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में हजारों कंपनीज के शेयर लिस्ट होते हैं। उन हजारों कंपनीज में से टॉप मोस्ट जो 50 कंपनीज हैं, बेस्ट 50 कंपनीज हैं जिनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन सबसे ज़्यादा है, उनके ग्रुप को बोलते हैं Nifty. Nifty मतलब नेशनल 50, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की टॉप मोस्ट 50 कंपनीज के ग्रुप को हम Nifty बोलते हैं। Is that clear? अब समझते हैं bse। bse मतलब Bombay stock exchange. Bombay stock exchange में भी बहुत सारी कंपनीज लिस्ट होती हैं, लगभग 3000 से ज़्यादा कंपनी यहाँ पर लिस्टेड हैं। उन 3000 कंपनीज में से बेस्ट 30 कंपनीज के ग्रुप को हम कहते हैं Sensex, मतलब सेंसिटिव इंडेक्स। ये बात मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि कई बार आप ये सुनेंगे Nifty बढ़ गया है, Sensex घट गया है, Sensex बढ़ गया है, तो मार्केट कैसे डिसाइड होती है, मार्केट तेजी पर है, मार्केट डाउन है, मार्केट अप है, मार्केट रुकी हुई है। ये सारे जो पॉइंट्स यहाँ पर यूज होने वाले हैं, जो टर्म्स यहाँ पर यूज होने वाली हैं, उनके बारे में मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो समझ गए आप, bse, bse मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जो टर्म यूज होती है वो होती है Sensex, मतलब sensitive index, group of top 30 companies. इसीलिए कहते हैं nse का Nifty, मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की टॉप 50 कंपनीज की कैपिटलाइजेशन। और जब हम बात करते हैं Sensex, तो Sensex की बात हम करते हैं bse में, मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में टॉप 30 कंपनीज की वैल्यू क्या होगी, इसके बारे में आपको समझना बहुत ज़रूरी था। अब हम बात करते हैं कंपनी की जो कैपिटल वैल्यू है वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, और ये बिल्कुल सीधा फार्मूला है। उस कंपनी के नंबर ऑफ शेयर कितने हैं और उस शेयर का मार्केट प्राइस कितना है, उनको मल्टीप्लाई करते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल मान लीजिए कंपनी के 1 लाख शेयर हैं और हर शेयर का प्राइस 100 रुपये है, तो उस कंपनी की वैल्यू कितनी हो गई, 1 करोड़ रुपीस। मतलब 1 lakh share into number of price per share in market, that is 100 rupee equal to 1 crore rupees. ये तरीका है किसी भी कंपनी की कैपिटल को, किसी भी कंपनी की, अ, मार्केट वैल्यूएशन को कैलकुलेट करने का। वॉरेन बफे कहते हैं कि losing money in share market is near to impossible. Share बाजार में पैसा डूब जाए ये एक तरह से बिल्कुल इम्पॉसिबल बात है। लेकिन सबसे बड़ा रिस्क क्या है? The biggest risk is not having the required skill. आपके पास रिक्वायर्ड स्किल्स नहीं है, ये सबसे बड़ा रिस्क है। तो यहां पर एक एक चीज को समझना है, इंप्लीमेंट करना है, तभी आप शेयर मार्केट में वॉरेन बफे की इस डेफिनेशन को प्रूव कर पाएंगे। शेयर बाय और सेल कैसे करते हैं ये समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो है आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और बैंक अकाउंट जो है वो आपका ट्रेडिंग अकाउंट से लिंक होना चाहिए। अब ये टर्म बहुत ध्यान से समझिएगा, आपका बैंक अकाउंट आपके ट्रेडिंग अकाउंट से लिंक है और आपके ट्रेडिंग अकाउंट में ही आपका डीमेट है। कई बार कहते हैं हम demat account खोल रहे हैं, तो demat account तो खोल रहे हैं लेकिन demat account में ट्रेडिंग अकाउंट है।
अब क्या होगा, जब भी आप कोई शेयर खरीदेंगे तो वो शेयर, जब आप एज ए investor कोई शेयर खरीदेंगे तो वो शेयर खरीदने के लिए आप अपने अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र करेंगे ट्रेडिंग अकाउंट में, और ट्रेडिंग अकाउंट से आप शेयर बाय या सेल कर सकते हैं। जैसे आपने मान लीजिए रिलायंस कंपनी के 100 शेयर खरीदे, तो आपने सबसे पहले पैसा अपने बैंक अकाउंट से ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र किया और उस ट्रेडिंग अकाउंट से आपने ट्रेड किया, आपने 100 शेयर बाय किए। जब वो 100 शेयर बाय कर लेंगे, ट्रांजैक्शन आपके पास आ जाएगी, तो वो 100 शेयर आपके अकाउंट में, आपके demat account में शो करेंगे। फाइन। यहाँ चार्ट आप ध्यान से देखिए कि आपका बैंक अकाउंट, बैंक के साथ लिंक है ट्रेडिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट का लिंक है demat account. जो भी चीज़ आप ट्रेडिंग अकाउंट से खरीदेंगे वो बाय और सेल वो stock market से होगी, मतलब एक्सचेंज से होगी। और जो भी चीज़ आप एक्सचेंज से खरीद या बेच रहे हैं, जो खरीदने बेचने वाला व्यक्ति है उसको हम कहते हैं ट्रेडर। मतलब अगर आप शेयर खरीदेंगे या बेचेंगे तो आप ट्रेडर कहलाएंगे, आपके अकाउंट से ही ट्रेड होगा जो कि एक्सचेंज के साथ जुड़ा हुआ होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कई बार क्या होता है कि आपने एक ही बैंक में, मान, मान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक है, तो आईसीआईसीआई बैंक में आपका अकाउंट है, उसी में आपने अपने अकाउंट को डीमैट और ट्रेडिंग से लिंक किया हुआ है, तो आपको लगता है कि मेरा एक ही अकाउंट है, फाइन। जबकि ये तीन अलग अलग प्रारूप हैं। सबसे पहले आपका सेविंग अकाउंट, सेविंग अकाउंट से ट्रेडिंग, ट्रेडिंग से आपका डीमैट, फाइन। ट्रेडिंग में हुआ जिसमें आप ट्रेड करेंगे, जिसमें सबसे ऊपर टर्म आप देख रहे हैं उसमें लिखा हुआ है ट्रेडर, मतलब आप। कई बार ट्रेडर आप खुद नहीं होते, बहुत सारे लोग खुद शेयर ट्रेड नहीं करते, वो अपने एजेंट के थ्रू काम करते हैं, जो या शेयर ब्रोकर के थ्रू काम करते हैं या अपने मैनेजर के थ्रू काम करते हैं, एग्जीक्यूटिव को अपॉइंट करते हैं जो उनके बिहाफ पर शेयर की बाय एंड सेल करता है। और जो भी शेयर आप खरीदेंगे बेचेंगे वो आपके स्टॉक एक्सचेंज से लिस्टेड होगा और आपके स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू ही शेयर खरीदे और बेचे जाएंगे। जो भी शेयर आप खरीदेंगे वो आपके demat account में आएंगे और जो भी शेयर आप बेचेंगे वो demat account से निकल जाएंगे। Is that clear? तो एज ए ट्रेडर जो आपका अकाउंट है, आपका सेविंग अकाउंट, उसी के साथ आपका ट्रेडिंग अकाउंट और demat account लिंक है जो स्टॉक एक्सचेंज में डील करता है। कई बार आप एक ही बैंक से करते हैं तो बहुत बेस्ट रहता है। बहुत सारे लोग का सेविंग अकाउंट है एचडीएफसी में, ट्रेडिंग अकाउंट है आईसीआईसीआई का, तो एचडीएफसी से आईसीआईसीआई में ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पर डिले हो जाता है, मतलब पेमेंट का डिले रहता है। इसीलिए कोशिश करें कि जिस बैंक में आपका अकाउंट है उसी बैंक में आपका डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए। अब बात करते हैं कि आपके demat account में क्या-क्या चीज़ें रख सकते हैं या आप अपने ट्रेडिंग अकाउंट से क्या-क्या चीज़ें खरीद सकते हैं। जैसे आप इनसे bonds खरीद सकते हैं, आप इनसे shares खरीद सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड्स खरीद सकते हैं, आप ईटीएफ खरीद सकते हैं, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड ये आप खरीद सकते हैं, government securities खरीद सकते हैं। ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ सेव होती हैं? आपके demat account में। Is that clear? तो ये टर्म बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता कि ट्रेडिंग अकाउंट क्या है, demat account क्या है, क्योंकि वो लिंक होता है एक ही साथ, तो पता नहीं चल पाता उनको। तो एक एक टर्म आपकी जब क्लियर होगी तभी आप एक्सपर्टीज लेवल तक पहुंचेंगे।
When to buy, when to sell और व्हेन टू होल्ड को समझने के लिए एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, how the stock market really works. वास्तविकता में stock market काम कैसे करती है? देखिए, मैंने आपको बताया कि जब कंपनी आईपीओ लेकर आती है तो वो शेयर आपस में ट्रेड होता है, एक दूसरे लोग खरीदते हैं और उसके बाद जितने भी शेयर बिक जाते हैं, चाहे वो इंस्टीट्यूशन खरीदे, ट्रेडर खरीदे या प्रमोटर खरीदे, उसके बाद वो शेयर ट्रेड होने के लिए एक्सचेंज में जाते हैं। अब जो एक्सचेंज है वहाँ पर ये डिपेंड करता है कि आपके शेयर की डिमांड और सप्लाई कितनी है। अब ये डिमांड एंड सप्लाई कैसे डिसाइड होती है? जब आप शेयर खरीदना चाहते हैं तो आप समझ लीजिए शेयर की डिमांड कर रहे हैं। उदाहरण के रूप में लेते हैं, मैंने अभी आपको बताया था एक कंपनी के एक लाख शेयर हैं और सौ रुपये का एक शेयर है, कैपिटलाइजेशन जो है वो एक करोड़ रुपए है। अब उस एक करोड़ में से जब कंपनी ने अपना आईपीओ लेके आई तो कंपनी सिर्फ दस हज़ार शेयर का आईपीओ लेके आई और दस के दस हज़ार शेयर प्रमोटर्स ने, ट्रेडर्स ने, investors ने, सभी ने खरीद लिए और वो दस हज़ार शेयर लिस्ट हो गए कहाँ पर? एक्सचेंज में बिकने के लिए। अब जो शेयर एक्सचेंज में बिकने के लिए हैं तो बहुत सारे लोग उसको बेचेंगे और बहुत सारे लोग खरीदेंगे। जब उस शेयर की डिमांड ज़्यादा होगी और शेयर कम अवेलेबल होंगे, मतलब बेचने वाले कम हैं और खरीदने वाले लोग ज़्यादा हैं, तो उसका प्राइस बढ़ने लग जाएगा। ये डिमांड एंड सप्लाई के रूल की तरह काम करता है। और जब उस शेयर का प्राइस घटेगा तो कैसे घटेगा कि क्या होगा कि आपकी सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी और डिमांड कम, मतलब खरीदने वाले कम होंगे और बेचने वाले ज़्यादा, तो इस केस में उस शेयर का प्राइस घटना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि शेयर के डिमांड एंड सप्लाई डिसाइड कौन करता है। आपको लगता है आपने शेयर खरीदे तो आप डिमांड और सप्लाई को डिसाइड कर रहे हैं, या आप बेच रहे हैं तो डिमांड एंड सप्लाई आप डिसाइड कर रहे हैं। वॉरेन बफे ने यहाँ पर एक बात कही थी, 95% of mass is donating to 5% of class. अब ये किस तरह से डिसाइड होता है? The financial market is consist of buying and selling among and between two groups. मतलब शेयर मार्केट जो है वो दो तरह के ग्रुप्स के बीच में डिवाइड है, जहां पर बाइंग एंड सेलिंग होती है। और ये दो ग्रुप कौन-कौन से हैं? एक है रिटेल ट्रेडर और investor. रिटेल ट्रेडर मतलब जैसे आपने शेयर खरीदे, मैंने शेयर खरीदे, बहुत सारे इंडिविजुअल लोग हैं वो शेयर खरीदते हैं, तो वो रिटेल ट्रेडर्स हो गए। और investor जो कंपनी जो एक तरह से एक पूरे की पूरे, अ, उस कंपनी के शेयर को खरीदने की ताकत रखते हैं, वो होते हैं investors. अब ये investors कौन-कौन से होते हैं? 95% मासेज जो पैसा डोनेट करता है वो 5% क्लास को करता है। ये वॉरेन बफे ने कहा। क्यों कहा, ये बात समझते हैं। अभी जो 5% क्लास है इसमें कौन-कौन से लोग आते हैं और ये कैसे डिसाइड करते हैं किसी भी, अ, शेयर का प्राइस मार्केट में क्या होने वाला है, कैसे डिमांड या सप्लाई को बढ़ा या घटा सकते हैं, कैसे प्राइस शेयर के प्राइस को बढ़ा सकते हैं, कैसे शेयर के प्राइस को घटा सकते हैं। तो वो इंस्टीट्यूशंस कौन-कौन से हैं? वो हैं बैंक। मतलब बैंक्स जो हैं, जो कंपनीज के shares खरीदती हैं वो डिसाइड करती हैं, वो एक तरह से गेम चेंजर होते हैं, वो डिसाइड कर सकते हैं कि किसका शेयर बढ़ सकता है, किसका घट सकता है और क्या मार्केट प्राइस होने वाला है। बैंक्स हैं, म्यूचुअल फंड्स, आप जितने भी म्यूचुअल फंड्स खरीदते हैं, जैसे आपने H D F C mutual fund खरीदा, I C I C I mutual fund खरीदा, ये सारी कंपनीज शेयर मार्केट में निवेश कर देती हैं। तो मतलब म्यूचुअल फंड की जो कंपनीज हैं वो भी डिसाइड करती हैं कि मार्केट किस तरीके से होने वाली है। इंश्योरेंस कंपनीज, आप जो भी इंश्योरेंस लेते हैं वो उस इंश्योरेंस कंपनीज भी अपना पैसा शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करती है, वो एक तरह के इंस्टीट्यूशंस होती हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस मतलब बहुत सारी ऐसी कंपनीज जिनका काम ही फाइनेंस के ऊपर करना है, वो भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करती हैं। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस एंड investors, ये भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल investor मतलब विदेश से जो पैसा आया है, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है हमारे शेयर बाज़ार में, वो भी मार्केट को ड्राइव करती हैं। मतलब हम जो मासेज हैं वो 95% है, लेकिन 5% जो क्लास है वो मार्केट को डिसाइड करती है कि मार्केट कैसे होने वाली है। फाइन। अब अगर हमें शेयर में ट्रेड करना है, बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है, तो कभी भी न्यूज़ को फॉलो नहीं करना। ये नहीं हमने सी एन बी सी आवाज़ लगाया, जी बिजनेस लगाया, एन डी टी वी प्रॉफिट लगाया, वहाँ हम देख रहे हैं किसका शेयर बढ़ रहा है किसका घट रहा है। फ्रेंड्स, शेयर मार्केट ऐसे ड्राइव नहीं होती है। वॉरेन बफे के रूल को हमें फॉलो करना है और हर अच्छे investor के रूल को हमें फॉलो करना है। वो कभी भी ट्रेंड या न्यूज़ को देखकर शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं होते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये पूरी सीरीज़ मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं जिसमें मैं शेयर मार्केट के बारे में सब कुछ आपको बताने वाला हूं कि शेयर मार्केट कैसे काम करती है, कौन सा शेयर खरीदना है, कैसे खरीदना है, कंपनीज के फंडामेंटल कैसे चेक करने हैं, एनालिसिस कैसे चेक करने हैं, कंपनी की इनसाइड रिपोर्ट क्या है, बैलेंस शीट को कैसे स्टडी करना है, सब कुछ हम लोग ये समझने वाले हैं। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत वैल्यूएबल होने वाला है तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि शेयर मार्केट में इन्वेस्टिंग के सारे फार्मूले, सारे गुण मैं आपको यहाँ पर सिखाने वाला हूँ। आने वाली वीडियोस में हम बात करेंगे शेयर मार्केट में ट्रेड करते समय कैसे हम ये डिसाइड करते हैं कि इस कंपनी का शेयर अच्छा है या बुरा, इस कंपनी का शेयर का जो प्राइस अभी चल रहा है वो खरीदने के लिए ठीक है या नहीं, अभी बाय करना है या नहीं करना, ये सारी बातें हम सीखेंगे और समझेंगे और बहुत सारी टेक्निकल चीज़ों में हम लोग एक्सपर्ट बनेंगे। तो फ्रेंड्स, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।